नमस्कार, local18 पे आपका स्वागत है। मेरा नाम है आर्या झा। अ, ऐसा कहा जाता है कि रविवार को तुलसी में जल नहीं देना चाहिए। वैसे मान्यता है कि तुलसी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है, बहुत सारी दवा में इसका इस्तेमाल होता है, लेकिन एक ऐसा मान्यता है, शास्त्र कहता है कि तुलसी में रविवार को जल नहीं देना चाहिए। अब शास्त्र वाकई कहता है, ये एक मिथ है, ये पंडित से ही जान लेते हैं। हमारे साथ एक पंडित हैं, इनसे जानते हैं कि वाकई तुलसी में जल रविवार को देना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले आपका स्वागत है और इसके साथ ही ये बताइए कि एक कहावत भी है, क्या ये सच में शास्त्र भी ऐसा कहता है कि तुलसी में रविवार को जल नहीं देना चाहिए?
हाँ, मैं दीपक मिश्रा, पंडित श्री दीपक मिश्रा, ग्राम गंधवारी। ये सच्ची कहावत है पुराने काल का, जो तुलसी में जल नहीं डालना चाहिए रविवार के दिन, पुरानी मान्यता है। और दूसरी,
तो इस शास्त्र से भी इसका कुछ है कि पुरानी मान्यता है, ऐसा शास्त्र भी कहता है?
हाँ, ऐसा शास्त्र कहता है। विष्णु पुराण के अनुसार कहा गया है जो तुलसी, वृंदा और मालती तीनों परम भक्त हैं विष्णु भगवान का। रविवार के दिन और एकादशी के दिन तुलसी में जल नहीं डालना चाहिए, क्योंकि उस रोज़ तुलसी माता जो है निर्जला व्रत करती है और विष्णु के आराधना में लगे रहते हैं, इसलिए रविवार के दिन तुलसी में जल नहीं डालना चाहिए। ये पुराणिक मान्यता और विष्णु पुराण में भी कहा गया है। एक तात्पर्य है कार्तिक महात्म्य कार्तिक महीनों में होता है, उसमें भी ये बात कहा गया है जो रविवार के दिन, एकादशी के दिन और, और, और तिथियां हैं जिसमें तुलसी में जल नहीं डालते। मुख्यतः रविवार के दिन तुलसी में जल नहीं डालना चाहिए, दीपक नहीं जलाना चाहिए, तोड़ना भी नहीं चाहिए, ये मुख्यतः कहा गया है। सच्ची बात है ये।
आ, जैसे कि इसके अलावा जैसे तुलसी, ऐसा, अ, विज्ञान भी कहता है कि तुलसी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। तो इसके अलावा जैसे कि हम बात करते हैं कि जैसे प्रसाद में हम तुलसी डाल देते हैं या किसी चीज़ में, तो उसका क्या, अ, शास्त्र क्या कहता है?
हाँ, प्रसाद में तुलसी डालने से मुख्यतः विष्णु भगवान को भोग लग जाता है। जब तक तुलसी नहीं डाला जाए तब तक विष्णु भगवान का भोग नहीं लगेगा। तुलसी डालने से विष्णु भगवान का भोग लग जाता है। तुलसी विष्णु जो है पालन करता है, रुद्र संहार करता है और ब्रह्मा सृष्टि करता है। तीनों का अपना अपना स्थान दिया गया है। तो ऐसा करने से, तुलसी चढ़ा देने से, प्रसाद में डाल देने से विष्णु भगवान का भोग लग जाता है। और अलग-अलग देवताओं को प्रसाद चढ़ाने पर अलग-अलग, जैसे महादेव को बेलपत्र डाल देने से उनका भोग लग जाता है। प्रसाद में अगर बेलपत्र डाल दिया जाए तो उनका भोग लग जाता है। भगवती जो है उनके प्रसाद में फूल देने से उनका भोग लग जाता है। जब हम जिस वक्त जिस देवी देवताओं का पूजन करते हैं उसी अनुसार कहीं तुलसी, कहीं बेलपत्र और कहीं फूल चढ़ाया जाता है नैवेद्य में, प्रसाद में, तब उनको भोग लग जाता है।
बात करने के लिए आपका शुक्रिया।